नमस्कार दोस्तों पर फ्टिस्रेस हो के थे दूस्तों मैं बताऊंगा कि तो हम नौर्मल फोल्डर को या डीडिया और गो या ईड गो हमें कोई भी ओल प्लोडर के नाम का जा या आई बी शिरण का एक नौर्मल फोल्डर है उसके बाद उस राइट क्लिक करके प्रॉपटी जाना है प्रॉपटी जाने के बाद शेयर पर क्लिक करना है शेयर पर क्लिक करने के बाद एडवांस शेरिंग पर क्लिक करना है एडवांस शेरिंग के बाद शेयर दफ फोल्डर पर tick करना है उसके बाद permission पर click करना है और everyone पर click करके full control, change and read पर tick कर देना है और ok करना है उसके बाद permission पर click करना है और everyone पर और यह दोस्तो हमारा यह folder share हो गया है इसी पर कर से हम view drive को भी share कर सकते हैं e-drive को भी share कर सकते हैं तो हमें याद रखना है कि permission वरोभर देना है फूल कंट्रोल चेंज और टिक होना ज़रूरी है और दोस्तों यह सब करने के बाद भी हमें कुछ error आसकता है या ओपन ना हो शेरिंग में तो इसके लिए हमें इड्राव या इड्राव के property में जाना है security में जाना है वहाँ पर देखना है एवरीवन को permission मिला है कि नहीं अगर नहीं है तो edit पर क्लिक करके add पर क्लिक करके e, v, e, r लिख कर okay करना है okay करने के बाद everyone आ जाएगा और उसको full control, modify, read and execute, last folder, all पर tick कर देना है और यह दोस्तों folder share हो गया और read drive भी share हो गया thank you दोस्तों यह वीडियो देखने के लिए more वीडियो के लिए subscribe कर लें ताकि computer related कोई भी दिक्कत असानी से solve कर सके